हेलो फ्रेंड्स, एक गुड़हल का पेड़ है और इस पे गुड़हल के पेड़ में ना हमेशा मिलीबग्स का अटैक बहुत होता है, बहुत सफ़ेद चिपचिपे कीड़े रहते हैं, लेकिन इसके केयर भी करना पड़ता है। तो मेरे इसमें अभी तो फ़िलहाल तो नहीं है क्योंकि मैंने इसकी बहुत ही आ, केयर करती हूँ। बीच बीच में नीम ऑयल का स्प्रे भी किया है। जैसे ही हम गुड़हल में मिलीबग्स कुछ लगते हैं तो मैं क्या करती हूँ, डहनिया को काट देती हूँ जहाँ से मिलीबग्स, यहाँ पे मिलीबग्स बहुत सारा था कुछ दिन पहले, तो मैंने कटाई कर दी, पूरी कटिंग कर दी सभी डहनियों की। तो देखिए आज वही डहनियाँ कितने अच्छा फ्लावरिंग हो रहा है, कितने से कलियाँ आई है। ये देखिए मैंने सब कटिंग किया है और ब्रांचेस भी बढ़ जाती है। हर एक डहनी में इतनी सारी कलियाँ हैं। तो हम क्या करें, एक तो कटिंग कर दीजिए, फिर नेक्स्ट दूसरा एक उपाय है, हम नीम ऑयल का स्प्रे भी कर सकते हैं। नीम ऑयल का स्प्रे करने से भी काफ़ी हद तक मिलीबग्स ख़त्म हो जाते हैं। तो मैं तो ज़्यादा तौर पे जहाँ से भी मिलीबग्स दिख जाता है तो मैं वो दहनी ही काट दे देती हूँ। काटने से क्या होता है, मूल से नष्ट हो जाते हैं मिलीबग्स। और आप स्प्रे भी कर सकते हैं पेट को अच्छा रखने के लिए। और एक चावल का, जैसे हमारे घर में बासा चावल रहता है बिना नमक का, उसको तीन चार दिन बॉटल में रख रख के कुछ पानी भर के बॉटल में ऐसे बना के एक लिक्विड भी बना सकते हैं फर्टिलाइज़र। तो वो कुछ एम एल, दस एम एल जैसे हम ले लेते हैं चावल का लिक्विड और कुछ प्लेन वाटर, ऐसे स्प्रे करने से भी मिलीबग्स कम हो जाता है। और हम जैसे पानी देते हैं तो शावर भी कर सकते हैं तेज़ धार से, तो उससे भी मिलीबग्स कम हो जाता है। लेकिन मैं इतना करने से अच्छा मैं कटिंग कर देती हूँ। मैंने लास्ट टाइम में एक वीडियो बनाया था, उसमें भी बताया था, वही अच्छा है क्योंकि कटिंग करने से क्या होता है ना, ब्रांचेस भी बढ़ जाते हैं। अभी देखिए हर जगह में मेरी कलियाँ कलियाँ, ऊपर से देखिए, नीचे से देखिए, यहाँ पूरा पेड़ में बहुत ज़्यादा कलियाँ आ रही है। यहाँ देखिए जैसे मैंने कटिंग कर दी, यहाँ पे तीन है, बहुत सारे कलियाँ आ रही है। तो आप ना क्या करें, कटिंग कर दीजिए, मिलीबग्स भी आ, निकल जाएगा और बार-बार वो मिलीबग्स भी आता नहीं है। एक बार आ, सब दहनिया को काट देने से बहुत बढ़िया रहता है। ऐसे हमारे सफ़ेद चिपचिपे कीड़े से हम लोग chhutkara पा सकते हैं। बीच-बीच में शावर करते जाइए, नीम ऑयल का स्प्रे भी करते रहिए और इसमें किचन कंपोस्ट फर्टिलाइज़र भी देना, देना बहुत ज़रूरी है। बहुत अच्छा रहता है ये सब घर के लिक्विड होम। तो मेरा वीडियो अच्छा लगे लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिए।